आज बनाते हैं Authentic Pan Cakes जो 10 मिनट में बन जाएँगे एकदम सॉफ्ट और स्वाद इतना अच्छा कि पूछिए मत। शुरुआत करते हैं, सबसे पहले इसका बैटर रेडी करेंगे। इसके लिए मैंने आधा कप मैदा लिया है। चीनी लेंगे पिसी हुई वन थर्ड कप और इसके साथ जाएगा मिल्क पाउडर, क्योंकि कंडेंस मिल्क नहीं डाल रहे हैं, वो डलता है बट नहीं डाल रही हूँ, उसकी जगह मैंने मिल्क पाउडर डाल दिया, वही टेस्ट आएगा। और ये है बेकिंग पाउडर, तो आधे कप में वन फोर्थ चम्मच से थोड़ा सा ज़्यादा हम बेकिंग पाउडर डाल देंगे और इसको पहले चम्मच से अच्छे से सारे जो ड्राई इंग्रेडिएंट्स हैं उसको मिक्स कर लेंगे। ये pancakes ऐसे हैं कि आपका कुछ मीठा खाने का मन कर रहा है तो फटाफट से 10 से 12 मिनट में ये बन के रेडी हो जाते हैं। इसमें कुछ भी ऐसा नहीं कि भिगोना या कुछ टाइम लगना है, ऐसा कुछ भी नहीं है। अब ये मैंने दूध लिया है रूम टेम्परेचर का और उसमें पहले थोड़ा-थोड़ा करके डालेंगे और मिक्स करेंगे अच्छे से, ताकि सारे ड्राई इंग्रेडिएंट्स और दूध अच्छे से मिक्स हो जाए, लम्स नहीं आने चाहिए। धीरे धीरे मिक्स करते जाइए, लगे तो दूध डालिए। जो बैटर की कंसिस्टेंसी है बहुत रनी नहीं होना चाहिए। ये मैंने बटर डाल दिया, बटर से थोड़ा थोड़ा सा सॉल्टी फ्लेवर आ जाएगा और एक ग्लेज़ आता है pancakes में, और ज़रा सा वेनिला एसेंस डाला है तो चार ड्रॉप। तो ये देखिए इस तरह की कंसिस्टेंसी होनी चाहिए। बहुत रनी रहेगा ना तो pancake एकदम पतला आएगा, फिर वो मज़ा नहीं आएगा। अब हमने एक पैन लिया है और ये एक देखिए स्पून है, एक नाप लीजिए तो उससे क्या सब एक साइज़ के बनेंगे pancakes. और पैन बिल्कुल गर्म नहीं होना चाहिए, समझिए कि बस हमारा जितना बॉडी टेम्परेचर से हल्का सा ज़्यादा, नहीं तो ये जो शेप है गोल वैसा नहीं आएगा। बिल्कुल धीमी आंच पे और एकदम हल्का गर्म पैन होना चाहिए, उसमें ये डाल के और हम ढक देंगे। और इसको कितना सीखना है वो हमें बॉर्डर देख के पता चलेगा। देखिए किस तरह से ये इस तरह से बन गया ना, और साइड में हमें बॉर्डर देख के पता चलेगा। तो उतनी देर नहीं हुआ था, ढक दिया था। एक दो मिनट बाद हल्के हाथों से इसको फ्लिप कर देंगे, बहुत संभाल के। देखिए किस तरह से इस ऐसा कलर आ जाएगा, हल्का सा गोल्डन कलर, और इसको पलट देंगे। देखिए कितना प्यारा दिख रहा है ना एकदम। और हम दूसरे साइड भी इसी तरह से ढक के सेक लेंगे। बस एकदम इसकी एक ही शर्त है कि बिल्कुल स्लो फ्लेम पे हमें आ, सेकना है, लगे तो बीच में गैस बंद भी कर सकते हैं। और ये रेडी हो गए हैं, बस इनको बनाते जाइए और ढक के रखिए, क्योंकि एकदम सॉफ्ट रहना चाहिए, मॉइस्ट रहना चाहिए, वही पहचान है pancakes उतने अच्छे लगते हैं। और बस गर्मा गर्म सर्व कीजिए, ऊपर से थोड़ा सा हनी डाल देंगे ना तो फिर कहना ही क्या। ये pancake एकदम बेसिक और Authentic Pancake है, मतलब इसका टेस्ट ही अपने आप में बहुत अच्छा है कि इसमें और किसी चीज़ की भी ज़रूरत नहीं है। तो आपको जितना हनी डालना है उतना डाल के और फिर इसको एंजॉय कीजिए। यदि आप चाहते हैं कि इसी तरह की और रेसिपीज़ का नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे तो चैनल सब्सक्राइब करके बेल आइकन ज़रूर प्रेस कर दीजिए।